14 जनवरी 2005 को हाइगेंस Titan की सतह पर उतरा। यान को Titan पर समुद्र, महाद्वीप और पहाड़ों से भरा पूरा संसार मिला। Titan का वायुमंडल 900 किलोमीटर ऊंचाई तक फैला हुआ है और यहां बारिश भी होती है। यहां नदियां भी बहती हैं। अब आप सोचेंगे कि -180 डिग्री सेल्सियस पर पानी तरल अवस्था में कैसे हो सकता है? तो आपको बता दें, यहां के समुद्र और नदियों में पानी नहीं बहता, बल्कि methane नामक हाइड्रोकार्बन बहता है। Titan के वायुमंडल में सबसे ज्यादा nitrogen और methane पाए जाते हैं। इतनी ज्यादा ठंड में भी methane तरल अवस्था में मौजूद रह सकता है। इतनी जबरदस्त ठंड की वजह से यहां पानी ठोस अवस्था में और methane तरल अवस्था में पाया जाता है। यहां पर्वत बर्फ के बने हैं, जबकि नदियां methane की। Titan की दुनिया पूरी तरह अजीब है जो ईंधन से बनी है। यहां इतना methane मौजूद है कि मानव सदियों तक ईंधन की जरूरत पूरी कर सकता है। यहां तक कि Titan के समुद्र में एलियंस भी हो सकते हैं।